Hey there, welcome back to our channel NA classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है listen to me. Listen to me. इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जो वर्ड है listen to me, इसका मतलब हिंदी में क्या होता है और listen to me हम कब बोलते हैं। सो listen to me को हम अच्छे से जानें। Listen to me को हम दो तरीके से यूज़ करते हैं अपने कन्वर्सेशन में। जैसे कि अगर हम किसी इंसान को बोल रहे हैं listen to me, इसका मतलब होता है मेरी बात सुनो। अब आप किसी इंसान को बोल रहे हैं listen to me, इसका मतलब होता है मेरी बात सुनो। वो इंसान आपकी बात सुनता है और आपकी बात, आप जो बोलते हैं, आप जो एडवाइस देते हैं वो उसको फॉलो करता है, तब आप उसको बोलते हैं listen to me, मेरी बात सुनो या मेरी बात सुनो। उसको छोड़ो, कोई अगर इंसान उसको एडवाइस दे तो आप बोलते हैं उसको छोड़ो, मेरी बात सुनो, तब भी हम बोलते हैं listen to me. और नेक्स्ट जो वे है listen to me बोलने का वो है जब कोई इंसान को आप कुछ बताना चाह रहे हैं और वो अपनी ही बातों में, अपनी बातों में खोया हुआ है, वो अपनी बातें चला रहा है, तो आप बोलते हैं listen to me, मेरी बात सुनो, तुम जो ऐसा कह रहे हो वो गलत है। या फिर कोई आपकी बात सुनना ही नहीं चाहता और आप गुस्से से वो चला जा रहा है या अपनी मनमानी करे जा रहा है, तब आप बोलेंगे listen to me, मेरी बात सुनो, तुम ये सब नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कर सकते, ये नहीं हो सकता, तब भी आप बोलेंगे listen to me.
So guys, I hope आपको ये वीडियो का टॉपिक समझ में आ गया होगा और ऐसे वीडियोस, ऐसे ही टॉपिक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.